आपका स्वागत है G.S.VISION में। यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब जरूर करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें।
Hello everyone, this is G.S.VISION। मैं हूं Arvinder Singh और आज हम करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 20 का सॉल्यूशन जो वन दरोगा और पशुधन प्रसार अधिकारी के लिए है। आपने पेपर पूरा कर लिया होगा, अब सॉल्यूशन करें और करने के बाद अपने खास मित्रों के लिए इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि जो बाकी बच्चे भी घर जाके बैठे हैं उनको इसका लाभ मिल सके। क्वेश्चन नंबर 1, भारत में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो भारत में सबसे अधिक जो है एलुवियम सॉइल यानी कि जलोढ़ मिट्टी ही पाई जाती है। भारत के अधिकांश क्षेत्रफल पर जलोढ़ मिट्टी है। इसमें उत्तर का विशाल मैदान है और इधर नीचे कावेरी, कृष्णा, महानदी का डेल्टाई क्षेत्र है। यहाँ पर आपको सर्वाधिक जलोढ़ मिट्टी मिलेगी। जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी मुख्यतः नदियों के निक्षेपण से बनती है, यानी कि जो न-, जो रिवर्स के डिपोजिशन से बनती है वो मुख्यतः जलोढ़ मिट्टी होती है। क्वेश्चन नंबर 2, निम्न में से कौन सी ऊर्जा जैविक मात्रा में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जा, की जाती है? जो देखो जैविक मात्रा मतलब बायोलॉजिकल क्वांटिटी में सबसे ज़्यादा सौर ऊर्जा का प्रयोग करते हैं। किसी भी इकोसिस्टम, किसी भी इन्वायरमेंट का जो ऊर्जा का आधार होता है वो सौर ऊर्जा ही होती है। और सूर्य से मिलने वाली ऊर्जा एक लंबे समय तक मिलने वाली ऊर्जा है, क्योंकि सूर्य की आयु अभी लगभग 5 बिलियन, बिलियन ईयर बता रहे हैं। तो 5 बिलियन ईयर बहुत लंबा समय है, तो लंबे समय तक ऊर्जा आपको सूर्य से मिलती रहेगी। इसका आंसर आएगा बी, यानी कि सौर ऊर्जा। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि सूर्य से, जो सूर्य का प्रकाश है वो पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है। अगला है, खेती की झूम विधि का व्यवहार हुआ करता था, मतलब झूम विधि जो होती थी वो कहाँ होती थी? तो देखिए झूम विधि के लिए फेमस था नागालैंड, ऑप्शन डी आएगा। नागालैंड में नागा पहाड़ी है, तो नागा पहाड़ी में जो वहाँ के, अ, नागा जनजाति के लोग थे वो मुख्यतः ये जो झूम खेती करते थे। झूम खेती को शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी कहते हैं। झूम खेती मतलब को-, कि किसी स्थान विशेष पर कुछ समय खेती की, उसके बाद उसको खाली छोड़ दिया, फिर कहीं और जाके जंगल जंगल काट के वहाँ पुनः खेती शुरू कर दी।
क्वेश्चन नंबर चार, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ था? एक अप्रैल 1973 1973 को हुआ था। कहाँ से हुआ था? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो रामनगर में है, नैनीताल में, वहाँ से हुआ था। और किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी की अध्यक्षता में हुआ था। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि भारत में सर्वाधिक टाइगर किस नेशनल पार्क में है? भारत में सर्वाधिक टाइगर किस नेशनल पार्क में है? अगला है नूतन जलोढ़ मिट्टी यानी कि न्यू एलुवियल सॉइल किस नाम से जानी जाती है? तो नई जलोढ़ मिट्टी जो आज जानी जाती है उसे हम बोलते हैं खादर। खादर। अब देखिए खादर या बांगर क्या है। मैंने अभी आपको बताया था कि जलोढ़ मिट्टी नदियों के निक्षेपण से बनती है। अब नदियों का निक्षेपण कैसे होता है कि नदी आती है हिमालय से, यानी कि पहाड़ों से आती है। पहाड़ों से नदी अपरदन करती है और अपरदन इरोजन करके वो जो अवसाद है यानी कि सेडिमेंट है उसे बहा के नीचे ले आती है। लेकिन जैसे ही पर्वतीय क्षेत्र समाप्त होता है तो नदी की ढाल में कमी आती है। जैसे ही नदी की ढाल में कमी आती है तो नदी पहले अपना जो नदी के पानी में जो बजरी होती है या, या पत्थर होते हैं उनको नदी निक्षेपित करती है, जिसके बोलते हैं भाबर क्षेत्र, उसको बोलते हैं भाबर। फिर उसके बाद नदी की ढाल में और कमी आती है, तो जैसे नदी की ढाल में और कमी आएगी तो नदी जो है ना वो अपने साथ जो मिट्टी बहा कर लाई है मिट्टी को भी जमा करना शुरू करती है, यानी कि मिट्टी का भी डिपोजिशन करती है। जब नदी मिट्टी का डिपोजिशन करती है उस क्षेत्र को बोलते हैं खादर क्षेत्र, उसको बोलते हैं खादर, है ना, या उसको तराई का क्षेत्र भी कहते हैं। अब खादर और बांगर प्रॉपर क्या है इसको भी जान लीजिए। अब जहाँ नदी ने मिट्टी छोड़ी उसको हम तराई क्षेत्र बोलते हैं। लेकिन तराई क्षेत्र में क्या होता है कि नदी के दो पार्ट होते हैं। एक तो पार्ट देखिए नदी बीच में बह रही है, नदी के साथ साथ एक भूमि होती है जहाँ पर हर बरसात में नदी का पानी पहुँचता है। वैसे तो नदी में ज़्यादा पानी बरसात में आता है, बरसात वैसे नदी साल भर बीच में बहती है कम जगह पर, लेकिन जैसे बरसात आएगी बाढ़ आएगी तो नदी का पानी ना जो फैल जाता है। मतलब नदी के साथ साथ वो निचला क्षेत्र जहाँ हर साल बाढ़ का पानी पहुंचेगा उसे खादर बोलते हैं। नदी के साथ साथ वो निचला क्षेत्र जहाँ हर साल बाढ़ का पानी पहुंचेगा उसे खादर बोलते हैं। लेकिन नदी के साथ वो ऊंचा क्षेत्र जहाँ हर साल बाढ़ का पानी ना पहुंच के सात आठ नौ साल में बाढ़ का पानी पहुंचेगा उसे बांगर बोलते हैं। तो खादर निचली भूमि होती है, बांगर ऊंची भूमि होती है। तो हर साल बाढ़ कहाँ पर आएगी? खादर में आएगी। हर साल बाढ़ खादर में आएगी तो हर साल नई मिट्टी भी कहाँ पर आएगी? खादर में आएगी। तो इसलिए आपसे नया सवाल पूछा था कि नई जलोढ़ मिट्टी कौन सी होती है, तो खादर होती है।
अगला है कास्थी गद्दी पशु में पाई जाती है, तो जो इसको इंग्लिश में याद रखना डेंटल पैड बोलते हैं। डेंटल पैड जो पाई जाती है वो ऊपरी जबड़े में पाई जाती है पशुओं के, सभी पशुओं में कॉमन होता है, डेंटल पैड ऊपरी जबड़े में होता है। अगला है बुल नोज, यानी कि जो बुल की नाक होती है उसमें कौन से जो, जो छल्ला बनता है वो किस धातु का बना होता है, तो याद रखना जनरली छल्ला तांबे का डालते हैं, तांबे का छल्ला ज़्यादा मैक्सिमम लोग 90% इसी को यूज़ करते हैं। अगला है सर्वोत्तम कोटि का संगमरमर कहाँ मिलता है? संगमरमर बोले तो मार्बल, सर्वोत्तम कोटि का संगमरमर मिलता है आपको मकराना, ऑप्शन बी मकराना में। मकराना कहाँ पर, पर है? राजस्थान। मकराना को सिटी ऑफ मार्बल भी कहते हैं। अगला, कौन सी फसल नकदी फसल है? जी प्याज है, आप सभी को पता है कि प्याज नकदी फसल है। नासिक फेमस है, महाराष्ट्र में सर्वाधिक प्याज होता है और प्याज ने भारत की सरकारें बनाई हैं और गिराई भी हैं। आपको पता है कि जब प्याज महँगा होता है तो फिर तो बस संसद तक मुद्दे चले जाते हैं प्याज को लेकर। तो आ, एक और बात ध्यान रखना कि जो प्याज का रंग लाल होता है ना, वो एंथोसाइनिन की वजह से होता है। एंथोसाइनिन के कारण प्याज का रंग जो होता है वो लाल होता है। अगला है सेंट्रल टोबैको रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? तो central tobacco research institute Rajahmundry Andhra Pradesh में है, राजमुंदरी। और आंध्र प्रदेश टोबैको के लिए प्रसिद्ध भी है। और भारत में टोबैको यानी कि तंबाकू कौन लेके आए थे? पुर्तगाली लेके आए थे। भारत में जो टोबैको था उसको पुर्तगाली लेके आते हैं। अगला है, इनमें से कौन सा परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है? परंपरागत ऊर्जा का स्रोत मतलब आ, हम ये भी बोल सकते हैं कि जिसको एक बार प्रयोग कर लें तो दोबारा उसको प्रयोग नहीं कर सकते, यानी कि जो समाप्त हो सकता है। बायोगैस नहीं, ज्वारी ऊर्जा नहीं, कभी समाप्त नहीं होगी क्योंकि जलधाराएं आएंगी या फिर धाराएं आएंगी तो टाइडल एनर्जी बनेगी, बायोगैस भी बनेगी। सूर्य कभी समाप्त नहीं होगा तो सोलर एनर्जी भी आएगी। कोयला खत्म हो सकता है, कोयले के खत्म होने से कोल ऊर्जा जो है आपकी समाप्त हो सकती है। तो आंसर आएगा डी, कोयला। पेड़ों की कतारों के बीच फसल उगाने को क्या बोलते हैं? तोंगिया बोलते हैं, तोंगिया, तोंगिया। जैसे लोग क्या करते हैं कि अपने खेतों में पॉपुलर या या यूकेलिप्टस के पेड़ लगा देते हैं। इन पेड़ों के बीच काफ़ी दूरी होती है, जो पेड़ों के बीच दूरी होती है वहाँ फसल लगा देते हैं, ऐसी खेती को बोलते हैं तोंगिया प्रणाली। अगला है नाबार्ड की स्थापना किस वर्ष होती है? नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बयासी नाइनटीन एटी टू में हुई थी, शिवरामन समिति की सिफारिश पर हुई थी। ध्यान रखना, शिवरामन समिति की सिफारिश पर। इसमें जो नाबार्ड है, नाबार्ड में पहले से चली आ रही दो संस्थाओं को मिला दिया गया। नाबार्ड में पहले से चली आ रही दो संस्थाओं को मिलाया गया था, जिसमें पहला था कृषि साख विभाग यानी कि एग्रीकल्चर क्रेडिट डिपार्टमेंट, और दूसरा था कृषि पुनर्वित्त एवं विकास निगम यानी कि agriculture refinance and development corporation. तो इन दो विभागों को नाबार्ड में मिला दिया गया। कमेंट बॉक्स में बताइए नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या है। अगला है वपन यानी कि कैनिन। हिंदी में तो बड़ा टिपिकल है, इंग्लिश में सीधा कैनिन। कैनिन क्या होता है? कैनिन मतलब फसलों को डिब्बों में संरक्षण करने का तरीका कैनिन होता है, यानी कि ऑप्शन ए। कैनिन, आप देखते होंगे ना कि मटर खाते हैं तो मटर की जो मटर होता है उसकी डिब्बाबंदी बहुत होती है। तो कुल मिला के फसलों को, फसलों की डिब्बाबंदी करना, डिब्बाबंदी करके फसलों को संरक्षित करना, इसे कैनिन बोलते हैं। ये बात मैंने क्लास में पढ़ाई भी थी आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ऊंट की सर्रा बीमारी किसके कारण होती है? तो प्रोटोजोआ के कारण होती है और लगभग लगभग तीन साल तक रहती है ये। राजस्थान क्षेत्र में तो तीन साल तक रहती है। मिल्क फीवर कौन से पोषक तत्व की कमी से होता है पशुओं में? मिल्क फीवर कैल्शियम की कमी से होता है और जो जिस पशु को मिल्क फीवर हो जाता है ना, वो अपनी गर्दन पीछे की ओर मोड़ लेता है। उसके लक्षण ये होते हैं कि अपनी गर्दन पीछे की ओर मोड़ लेता है। चौकस कान यानी कि राउंड ईयर्स के लिए कौन सी गाय फेमस है? तो मालवी गाय फेमस है। मालवी गाय मालवा का पठार मध्य प्रदेश से है और ये चौकस कान के लिए प्रसिद्ध है। मुर्गियों के टखने यानी कि नीज पर प्राय काले रंग के धब्बे होते हैं। कौन सी मुर्गियां हैं वो? प्लेमाउथ रॉक हैं। प्लेमाउथ रॉक, इसके टखनों पर काले रंग के धब्बे होते हैं। प्लेमाउथ रॉक यूएसए की नस्ल है मुर्गी की और यूएसए में सबसे बेस्ट क्वालिटी का जो मांस देती है वो यही देती है, प्लेमाउथ रॉक। दूध में अम्लता कितने प्रतिशत होती, होती है? तो पॉइंट वन टू से पॉइंट वन एट तक होती है, पॉइंट वन टू से पॉइंट वन एट तक अम्लता यानी कि एसिडिक परसेंट। भैंस के दूध में कम से कम घुलनशील ठोस होना चाहिए, तो कम से कम होना चाहिए सत्रह दशमलव दो प्रतिशत, सेवनटीन पॉइंट टू परसेंट, लगभग आप सत्रह मान लीजिए। अगला है कार्बन चक्र यानी कि कार्बन साइकिल में कौन योगदान देते हैं? श्वसन, यस, क्योंकि कार देखिए चक्कर का मतलब क्या होता है कि एक पूरा सर्कल बन जाना, यानी कि जहां से जा रहा है वहीं पर वापस आ जाना। देखिए कार्बन जो है, कार्बन कहाँ है? कार्बन यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस वायुमंडल में है, इसे पेड़ पौधे ग्रहण करते हैं, हमें ऑक्सीजन जो है वो पेड़ पौधे देंगे। तो पेड़, अब हमारी बॉडी में कार्बन कैसे पहुंचता है? हमारी बॉडी में कार्बन ऐसे पहुंचता है कि जो पेड़ पौधे कार्बन लेते हैं ना, तो यही कार्बन से पेड़ पौधे ग्लूकोज निर्माण करते हैं। ग्लूकोज मतलब पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं। जब पेड़ पौधे अपना भोजन बनाएंगे तो पेड़ पौधों के भोजन यानी कि ग्लूकोज में क्या होगा? कार्बन होगा। वही भोजन पेड़ पौधों से हम लेंगे तो हमारी बॉडी में कार्बन आएगा। हमारी बॉडी में कार्बन आया तो हमने उस कार्बन को सांस के माध्यम से छोड़ा।
है ना। तो एक साइकिलिक चलता रहता है। और कई बार क्या होता है कि जब हम, हम या पेड़ पौधे जब मृत्यु हो जाएगी, मृत्यु होने के बाद हम डीकम्पोज होंगे, डीकम्पोज होके हम नीचे दबेंगे और नीचे दबने के बाद हमारे ऊपर मिट्टी की लेयर बनती जाएगी, लेयर बनती जाएगी। तो या तो फिर हम फ्यूल के रूप में निकलेंगे बाहर बाद में, या फिर ज्वालामुखी आएगा। तो जब ज्वालामुखी वोल्केनो आएगा तो वोल्केनो से मुँह से भी क्या निकलेगी, कार्बन गैस निकलेगी। तो ध्यान रखना कि कार्बन साइकिल में कौन आता है, श्वसन बिल्कुल आता है, बैक्टीरिया बिल्कुल आता है, क्योंकि कुछ बैक्टीरिया जो है वो पेड़ पौधों को कार्बन जो है उपलब्ध करवाते हैं। तीसरा ज्वालामुखी बिल्कुल आता है, तो ऑप्शन डी आ जाएगा। तो कार्बन साइकिल में तीनों आएंगे आपके। मानव पर्यावरण संबंध की निश्चयवादी अवधारणा से संबंधित कौन है? निश्चयवादी अवधारणा बोलती है कि मानव और पर्यावरण में पर्यावरण श्रेष्ठ है, मानव और पर्यावरण में पर्यावरण श्रेष्ठ है। और यह अवधारणा दी हमबोल्ट और रिटर ने। तो रिटर तो ऑप्शन में है नहीं, हमबोल्ट हैं, तो ऑप्शन आ जाएगा आपका ए। दो पारिस्थितिकी यानी कि टू इकोसिस्टम के बीच का जो संक्रमण क्षेत्र होता है उसे हम क्या बोलते हैं? दो इकोसिस्टम के बीच का जो क्षेत्र होता है उसमें दोनों इकोसिस्टम की विशेषताएं होती हैं, इसको बोलते हैं बायोटिक। इसे बायोटिक कहते हैं कि जैवामासक कहते हैं। अगला है एजेंडा 21 को निम्नलिखित में से किस सम्मेलन में स्वीकार किया गया? एजेंडा 21 को option B Rio de Janeiro 1992 में स्वीकार किया गया था। उन्नीस सौ बानवे रियो डी जनेरो में सम्मेलन हुआ। रियो डी जनेरो कहाँ पर है? ब्राजील में है। इसी सम्मेलन में, इसी सम्मेलन का मुख्य मुद्दा था सतत विकास, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट इसका मुख्य मुद्दा था। अगला है कार्बन क्रेडिट की संकल्पना किस, कहाँ से आई है? तो क्योटो प्रोटोकॉल से आई है। क्योटो प्रोटोकॉल 1997 में हुआ था। क्योटो प्रोटोकॉल जापान की राजधानी क्योटो में हुआ था। क्योटो प्रोटोकॉल में दो खास बातें हैं। पहला, छह ग्रीन हाउस गैसों की पहचान की गई थी। छह ग्रीन हाउस गैसों की पहचान की गई थी। वो छह ग्रीन हाउस गैसें कौन से हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए। और दूसरा, इसमें कार्बन क्रेडिट का कॉन्सेप्ट आया था। कार्बन क्रेडिट क्या था, मैं शॉर्ट में बताऊं तो U N F triple C एक संस्था है, U N F C C C, ये हर देश के लिए कार्बन लिमिट डिसाइड करती है। अगर कोई देश उससे अधिक कार्बन का उत्सर्जन करता है तो उस, तो उस पहले देश को किसी ऐसे देश से कार्बन का प्रमाण पत्र खरीदना पड़ेगा जिसने अपनी जो लिमिट है उससे कम कार्बन का उत्सर्जन किया है। जैसे माना कि भारत को कार्बन उत्सर्जन करने की सीमा मिली 100 और नेपाल को मिली 60। नेपाल को 60 मिली, वहाँ की पॉपुलेशन कम है, और भारत ने 120 उत्सर्जन कर दिया और नेपाल ने 40 किया, यानी कि भारत ने 20 ज़्यादा किया है, नेपाल ने 20 कम किया है। तो मतलब साफ है कि 20 कार्बन का एक प्रमाण पत्र हम नेपाल से लेंगे और बदले में नेपाल को क्या देंगे, पैसा देंगे।
हमारा साझा भविष्य, आवर कॉमन फ्यूचर रिपोर्ट किसने दी? ये ब्रुटलैंड आयोग की सिफारिश पर आई थी, हमारा साझा भविष्य, आवर कॉमन फ्यूचर रिपोर्ट। इसी रिपोर्ट में पहली बार 1987, 1987 में सतत विकास शब्द को परिभाषित किया गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट वर्ड को डिफाइन किया गया ब्रुटलैंड कमीशन की सिफारिश पर। आवर कॉमन फ्यूचर, ये रिपोर्ट किसकी है? डब्ल्यू सी ई डी की रिपोर्ट है। W C E D, W C E D की स्थापना कब होती है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए। एग प्लांट किसे बोलते हैं? बैंगन को बोलते हैं, अंडे जैसा। नेक्टर ऑफ लाइफ किसे बोलते हैं? नेक्टर ऑफ लाइफ यानी कि जीवन का रस लहसुन को बोलते हैं। लहसुन के बगैर तो कुछ है ही नहीं, आपको लोगों को पता ही है। इम्यूनिटी सिस्टम लहसुन बढ़ाए, खाने में स्वाद लहसुन लाए, हर चीज़ में लहसुन। बॉडी में दर्द है तो भैया एक काम करो, तेल को गर्म करो, बीच में लहसुन डालो और उस तेल को बॉडी में रगड़ लो, दर्द दूर हो जाएगा। तो एवरीथिंग एवरीवेयर लहसुन लहसुन लहसुन। अगला है, इनमें से कोल क्रॉप कौन सी है? तो कोल क्रॉप जो है वो जितनी भी गोभी वर्गीय सब्जियां हैं उन सभी को हम बोलते हैं कोल क्रॉप। तो इस बार हमने पेपर को 60 नंबर कर दिया है। आ, मैंने आपको बताया था कि जल्द ही पेपर ऑनलाइन लेके आ रहे हैं, जैसे कि उत्तराखंड में भी अब बात चल रही है कि आगामी पेपर सारे ऑनलाइन होंगे। तो ऑनलाइन पेपर कैसा होगा उसके लिए एक प्लेटफॉर्म तैयार हो रहा है। तो बहुत जल्द आपके वन दरोगा के पेपर जो हैं ऑनलाइन होंगे, उसमें पूरे 100 प्रश्न होंगे, प्योरली पेपर पैटर्न पर आपके प्रश्न होंगे। उसमें मैं कुछ क्वेश्चन आपको उत्तराखंड से भी दिया करूंगा, उत्तराखंड फसल, पशुपालन आदि से संबंधित। तो इसके बाद डाउट्स कराएंगे विष्णोई सर। मिलते हैं अगले पेपर में, अपना बहुत बहुत ध्यान रखें। कुछ विद्यार्थी ध्यान दें कि पेपर 9 बजे मिलेगा आपको और अगले दिन आंसर की मिलेगी 9 बजे। तो कुछ विद्यार्थी प्लीज़ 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 मुझे मुझे फोर्स ना करें कि सर आंसर की अभी दे दो या सर ऐसा कर दो, सर वैसा कर दो। कुछ विद्यार्थियों की पेपर PDF नहीं खुलती है तो भैया पेपर PDF नहीं खुलती तो फ़ोन को ऑफ करके ऑन करो। कुछ विद्यार्थी बोलते हैं आंसर की कहाँ है, अरे आंसर की के लिए तो आपके लिए है, हम यूट्यूब सोल्यूशन बना रहे हैं। अब आपको जब हम यूट्यूब सॉल्यूशन नहीं देते थे तब आप बोलते थे कि सर कुछ ये बात समझ नहीं आई, ये कैसे होगा। आप लोगों के डाउट्स क्लियर करने के लिए यूट्यूब सॉल्यूशन दे रहे हैं, तो अब आप आंसर की बोलते हैं कि सर पेपर पे भी दे दो। तो भैया लॉकडाउन चल रहा है, मैन पावर की कमी है, तो जितना हमसे हो पा रहा है हम उतना कर रहे हैं। पेपर ऑनलाइन आने पर कुछ और बदलाव भी होंगे, तो जित आप लोगों को खुद कुछ एफर्ट्स खुद भी करने हैं। जल्द ही रेगुलर वीडियोस लाऊंगा मैं आपको, आपके लिए ऑनलाइन। मैं जितने भी देखिए पशुपालन, जितनी भी क्रॉप्स हैं, फसलें आपकी और इन्वायरमेंट, ये तीनों चीज़ें आपको मैं पढ़ाऊँगा। साइंस वाला पार्ट विश्वनाथ सर पढ़ाएंगे। तो मैं इन सब के जो मेन मेन टॉपिक है उन पर एक एक वीडियो जरूर लाऊंगा धीरे धीरे आपको बताने के लिए। और अगर लॉकडाउन लंबा चलेगा तो हम ऑनलाइन क्लास पर भी विचार कर सकते हैं। लेकिन वन दरोगा वाले हाथ पे हाथ धर के बहुत ज़्यादा ना बैठें। आपका पेपर अप्रैल में था, डेट को पोस्टपोन किया गया है, पेपर लेट जाएगा, अच्छी बात है, जल्दी होगा तो किसको कोसोगे, अपने आप को, मुझे या आयोग को? तो इसलिए पहले ही प्रिपेयर आपको लोग को रहना चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट पेपर में। Thank you.
आशा करता हूँ आप सब अच्छे हैं और अच्छे से पढ़ रहे हैं। चलिए टेस्ट नंबर ट्वेंटी का एनालिसिस आरंभ करते हैं साइंस का। हमारे सामने है क्वेश्चन नंबर थर्टी। यूक्रियोटिक में ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीकरण पर शुद्ध लाभ होता है। यानी यूक्रियोटिक जो सेल्स होती है, जैसे ह्यूमन इसमें यूक्रियोटिक सेल्स है, इनके अंदर ग्लूकोज के एक अणु से, और वो भी किस फॉर्म में, देखिए दो प्रकार के शोषण होते हैं, एक होता है एरोबिक, एक होता है एनारोबिक। तो यानी जो ऑक्सीजन के द्वारा हो रहा है तो शुद्ध लाभ कितना होगा, तो थर्टी सिक्स एटीपी। और अब ये कंप्लीट कहाँ होता है, ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी कहाँ, क्रेब्स साइकिल, मैट्रिक्स भाग में क्रेब्स साइकिल के द्वारा। अब कुछ प्यारे बच्चों को डाउट्स होगा कि सर हमने थर्टी एट एटीपी पढ़ा है सिंगल ग्लूकोज के एक अणु से जो शुद्ध लाभ है, आपने सही पढ़ा है। देखिए प्यारे बच्चों, अगर ये पूछा जाए कि ग्लूकोज के एक अणु से कुल कितना शुद्ध लाभ होता है, तो उसमें थर्टी सिक्स तो होता है ऑक्सीकरण के द्वारा यानी ऑक्सीडेशन के द्वारा, और दो एटीपी होता है विदाउट ऑक्सीजन यानी एनारोबिक रेस्पिरेशन के द्वारा। देखिए दो प्रकार के रेस्पिरेशन है, एक ग्लूकोज का अणु एक ही है, पायरुविक एसिड में दो पायरुविक एसिड में टूटता है प्लस में चार हाइड्रोजन में, और अगर ये क्या ऑक्सीकरण के द्वारा ऑक्सीजन के साथ थर्टी सिक्स एटीपी बना मिलते हैं हमें शुद्ध रूप से, और बिना ऑक्सीजन के दो एटीपी मिलते हैं शुद्ध रूप से, तो टोटल कितने हो गए थर्टी सिक्स प्लस में two is equal to thirty eight. तो ध्यान रखिए अगर पूछे वाईवीए, अगर पूछे वाईवीए या ऑक्सीजन के साथ कितने मिलते हैं शुद्ध थर्टी सिक्स, बिना ऑक्सीजन कितने मिलते हैं शुद्ध दो, और कुल कितने मिलते हैं ग्लूकोज के अणु से तो थर्टी एट। तो यहाँ ऑक्सीजन के साथ पूछा है तो कितना है थर्टी सिक्स आंसर है, तो ए आंसर हो गया इसका। फूल गोभी का खाने योग्य भाग कौन सा है? तो फूल गोभी का खाने योग्य भाग ये फूल गोभी है, इसका खाने योग्य भाग जो है पुष्प कलिका है, तो इसका आंसर क्या है यहाँ पर बी है। फूल गोभी है तो हम फूल से पुष्प यानी फूल ही खाएंगे, फूल ही खाते हैं ना फूल गोभी का, तो आंसर क्या है बी है। थर्टी टू, कपूर को निम्न में से किस विधि द्वारा शुद्ध किया जाता है? तो कपूर को इसमें से कौन सी विधि के द्वारा शुद्ध किया जाता है? तो पहले तो आंसर बताता हूँ, बी ऑप्शन है इसका सब्लिमेशन। अब देखिए कुछ है ना यहाँ पर इंग्लिश में ऊपर नीचे हो गए थोड़े से, जैसे वहां लिखा ना आश्वन, आश्वन का मतलब होता है डिस्टिलेशन, तो ये वहां जाएगा, और अवसादन होता है सेडिमेंटेशन, ये यहाँ आएगा। तो मैं अब थोड़ा सा बताता हूँ आप लोगों को जो आश्वन विधि है यानी डिस्टिलेशन, इसके बारे में हम कई बार बात कर चुके हैं। आसुत जल, तो जो वैसे तैयार होता है उसी प्रकार से इसमें होता क्या है, द्रव को क्या है, फ्लूइड को क्या गर्म किया जाता है, गर्म करके इसको वाष्पीकृत फॉर्म में यानी वेपराइज फॉर्म में भेजा जाता है, और फिर वेपर को इकट्ठा करके दोबारा से क्या है लिक्विड फॉर्म में लाया जाता है। तो इसे क्या बोलते हैं डिस्टिलेशन और आसवन। तो सॉरी ये डिस्टिलेशन वहां लगा लेना। और क्रिस्टलन क्या होता है, क्रिस्टल में कन्वर्ट कर देना। और अवसादन क्या होता है, अवसादन आप लोगों ने क्या है उसके अंदर पढ़ा होगा ज्योग्राफी के अंदर कि द्रव और गैस को क्या है जमीन जमीन पर क्या है आकर जम जाते हैं। तो ये क्या आपने देखा नदी वगैरह के द्वारा आकर के जो जम जाते हैं, तो इसी प्रकार से द्रव व गैस का जमीन पर आकर बैठ जाना क्या है अवसादन है। तो आंसर थर्टी टू का क्या रहेगा, बी रहेगा।
थर्टी थ्री, केंद्रीय औषधि संस्थान सीडीआरआई स्थित है, तो ये स्थित है लखनऊ के अंदर, तो थर्टी थ्री का आंसर है सी, थर्टी थ्री का आंसर है सी। थर्टी फोर, रासायनिक रूप से चक्षु शर्करा या केन शुगर है, तो देखिए केन शुगर अगर हम देखें तो यहाँ बात की जा रही है गन्ने की, तो गन्ने में क्या है, शुगर के नाम ही उसका है, तो शुगर के नाम क्यों, क्योंकि इसमें सुक्रोज पाया जाता है, तो थर्टी फाइव का क्या यहाँ पर सी है, सो थर्टी फोर का क्या यहाँ पर सी है। थर्टी फाइव, हाइड्रोजन के लिए समस्थानिकों आइसोटॉप्स की संख्या है, तो देखिए हाइड्रोजन के क्या है आइसोटॉप्स मतलब समस्थानिक जो है वो कितने हैं, वो इसके तीन होते हैं। एक होता है प्रोटियम जिसमें क्या है ये देखिए वन वन एच वन, एक होता है यहाँ पे क्या ड्यूटेरियम, ये क्या है टू एच वन, एक होता है ट्राइटियम, ये क्या है थ्री एच वन। अब देखिए प्यारे बच्चों इसमें है क्या, ये ऐसे कैसे लिखा हुआ है, तो यहाँ जो एच लिखा है एक तो इसके नीचे पाँव में लिखा है, जो नीचे वाली साइड में वन लिखा है, ये होता है एटॉमिक नंबर, ये होता है एटॉमिक नंबर। और एटॉमिक नंबर क्या है, जितने प्रोटॉन प्रेजेंट हो, जितने क्या नाभिक के अंदर प्रोटॉन प्रेजेंट हो उसे क्या कहते हैं एटॉमिक नंबर है। तो पहले में प्रोटॉन देखो कितने हैं, एक है, ठीक है। और जो ऊपर जो कोने में ऊपर वाला वन जो लिखा होता है ये ये होता है यहाँ पर मास नंबर यानी द्रव्यमान संख्या। ये किसका सम होता है, ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का सम होता है। तो इसके नाभिक में प्रोटॉन कितने पाए जा रहे हैं, एक, तो नीचे पाँव में लिख दिया एक। अब इसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन दोनों कितने पाए जा रहे हैं, न्यूट्रॉन तो पाया ही नहीं जा रहा, तो प्रोटॉन ही पाया जा रहा है, तो इसका क्या हो गया, एक ही हो गया। तो मास जो नंबर क्या ऊपर वाला वो भी कितना हो गया, वन। अब दूसरे में आइए ड्यूटेरियम में। अब देखिए सबसे पहले नीचे तो कौन सा लिखेंगे, जो प्रोटॉन पाया जा रहा है, प्रोटॉन कितने पाए जा रहे हैं, एक, तो यानी इसका एटॉमिक नंबर कितना है, यानी परमाणु क्रमांक कितना है, इसका परमाणु क्रमांक एक है। अब क्या है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन की संख्या कितनी आपके सामने लिखी है, दो, इसको कहाँ लिखते हैं, ऊपर वाले टॉप पे, इसे क्या बोलते हैं, द्रव्यमान संख्या या मास नंबर, ये कितना है, दो है। आगे वाले में आइए जो हमारे पास ट्राइटियम वाला है, इसमें देखिए प्रोटॉन कितने पाए जा रहे हैं, एक, यानी परमाणु क्रमांक संख्या कितनी है, एक, तो पाँव में कितना लिखेंगे, एक, और टॉप पे क्या लिखते हैं, प्रोटॉन न्यूट्रॉन की संख्या, प्रोटॉन न्यूट्रॉन कितने पाए जा रहे हैं यहाँ पर टोटल कितने हो गए, एक प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन कितने हो गए, तीन, तो यहाँ इसका ये मास नंबर है, द्रव्यमान संख्या कितनी होगी, तीन। तो देखिए प्यारे बच्चों बड़ी आसानी से हम न्यूट्रॉन की संख्या ज्ञात कर सकते हैं इनमें, अगर ये ऊपर वाला डायग्राम नहीं दिया तो भी हम ज्ञात कर सकते हैं। जैसे क्या है, द्रव्यमान संख्या में से यानी मास नंबर में से क्या है, परमाणु क्रमांक घटा दें, यानी ऊपर वाले में से नीचे वाला घटा दें, अपने आप उतने न्यूट्रॉन आ जाएंगे। वन माइनस वन जीरो, पहले में कितने न्यूट्रॉन है, जीरो है जी, दूसरे में टू माइनस वन कितना हुआ, वन, तो दूसरे में कितने न्यूट्रॉन है, एक है जी। तीसरे में देखो थ्री माइनस वन कितना हुआ, टू, तो तीसरे में कितने न्यूट्रॉन है हमारे पास है दो, थ्री माइनस वन कितना है, टू, यानी कितने न्यूट्रॉन है, टू। तो ये इस प्रकार से ज्ञात किया जाता है इसको। तो ये तीन समस्थानिक है, इनको नोट कर लेना। इसका आंसर है थर्टी फाइव आंसर है सी। आगे हम बात करें थर्टी सिक्स, ताप के केल्विन स्केल में जल का क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट है। अब देखिए प्यारे बच्चों, कई बार बता चुका हूं मैं आप लोगों को और हम इसके बारे में बात कर चुके हैं कि कोई भी स्केल है उसके अंदर, चाहे वो हमारे पास केल्विन वाला है, चाहे सेल्सियस वाला है, चाहे यहाँ पर हमारे पास क्या है फ़ारेनहाइट वाला है, तो या ह्यूमर वाला है, इन सबके बीच में क्या रिलेशन कैसे डिफाइन करते हैं। एक बार एक सेकंड में बताया था आप लोगों को पूरा डिटेल में। अब देखिए दो प्रकार के पॉइंट होते हैं, एक होता है फ्रीजिंग पॉइंट, फ्रीजिंग पॉइंट जहां पर क्या है लिक्विड या द्रव या वाटर वगैरह जो है इनका क्या है, क्या हो जाना, बर्फ जम जाना। एक होता है बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट का मतलब ये जहां पर जाकर ये उबल जाते हैं, तो वो क्या होता है बॉइलिंग पॉइंट। तो ये देखिए डिग्री सेल्सियस का जो फ़ारेनहाइट का बीच वाला सबसे पहले वाला स्केल फ़ारेनहाइट का है, इसमें देखिए थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट है, वो क्या फ्रीजिंग पॉइंट है। जीरो डिग्री सेल्सियस का क्या, जीरो डिग्री सेल्सियस क्या है फ्रीजिंग पॉइंट है। केल्विन का कितना है टू सेवेंटी थ्री है। ऊपर देखा जाए तो इसी फ़ारेनहाइट में क्या है, जो इसका बॉइलिंग पॉइंट कौन सा है, क्वथनांक बिंदु कौन सा है, दो सौ बारह फ़ारेनहाइट। और जल कितने पे हमारे पास डिग्री सेल्सियस में कितने पे उबलता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे। केल्विन कितने पे उबलता है, थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन पे। तो आंसर कितना आएगा, बॉइलिंग पॉइंट इसका कितना है थ्री सेवेंटी थ्री। तो थर्टी सिक्स का आंसर क्या है, सी है। और ये तो फॉर्मूला बना करके लिखा हुआ है।
तो थर्टी सिक्स का आंसर हमारे पास यहाँ पर क्या है, सी है। Thirty eight, thirty seven number question, ऊँट के कुबड़ किस उत्तक का बना है? तो देखिए प्यारे बच्चों, ये कुबड़ इंग्लिश वालों को समझ नहीं आया होगा, ये क्या कैमल हम्प होता है, जो ये कैमल हम्प है, एच यू एम बी हम जो है, ये क्या है, इसे बोलते हैं ऊँट का कुबड़। तो यहाँ ये देख रहे हैं ऊपर सा, इसके क्या पीठ के ऊपर ये ऊपर सा एक उठा हुआ पहाड़ सा नजर आ रहा है, तो ये क्या है, ऊँट का कुबड़ है। अब यहाँ क्या होता है कि आ, हम लोग पुराने टाइम में कुछ उल्टी सीधी कहावतें सुनते आ रहे हैं कि क्या करता है, पूरा पूरा पानी जमा कर लेता है, इस कुबड़ के अंदर पानी जमा हुआ होता है, जो ऊँट का कुबड़ होता है या हम्प होता है उसके अंदर क्या पानी जमा है, पानी भर के रख लेता है। नहीं प्यारे बच्चों, इसमें एक्चुअल में क्या होती है, इसमें होता है फैटी टिश्यू होते हैं। तो जो फैटी टिश्यू होते हैं ना, तो इतना ध्यान रखना, ऊँट का कुबड़ बना भी किससे होता है, फैटी टिश्यू से बना होता है, ठीक है। और इसमें स्टोर भी क्या होता है, फैटी टिश्यू ही रहते हैं, फैटी रहता है। अब क्या पानी वानी ऐसे कोई स्टोर नहीं रख रहा है वो, ये ऐसा नहीं कि पाँच सौ लीटर, हज़ार पचास लीटर पानी पी के स्टोर रख लिया, बीस दिन तक, दो तीन महीने चलेगा, नहीं। अब क्या ये जो फैटी टिश्यू है, जब जब क्या ऊँट को भोजन और जल की आवश्यकता होगी तो ये फैटी टिश्यू क्या टूटना शुरू हो जाएगा, जो क्या ये वसामय उत्तक क्या टूटना शुरू हो जाएगा किसमें, ऊर्जा और ऊर्जा और जल में, और ऊँट को ऊर्जा मिलती रहेगी, चलता रहेगा और पानी की पूर्ति पूरी होती रहेगी। तो ऊँट के कुबड़ में जो पाया जाता है वो क्या फैटी टिश्यू और स्टोर जल नहीं होता है, इतना ध्यान रखना आगे से। यहाँ स्टोर क्या होता है, फैट होता है, यहाँ स्टोर क्या होता है, फैट होता है। और जब उसे जरूरत होती है तो वो क्या करता है, ये फैट को ब्रेक डाउन कर लेता है किसमें, एनर्जी प्लस में वाटर में, और उसमें पानी और ऊर्जा के रूप में यूज कर लेता है। क्लियर हुआ? आगे चलते हैं थर्टी एट नंबर क्वेश्चन में। बालों की प्राथमिक उपयोगिता है, तो बालों की प्राथमिक उपयोगिता है हवा से बचाने के लिए। अब नहीं सर, हवा से बचाने के लिए कैसे? तो देखिए बाल ये सिर्फ और सिर्फ हम आप पर हम पे कोई डिपेंड नहीं करता है। ये देखिए क्या होता है, आ, हम लोग ये चीज़ें देखते हैं कि भालू वगैरह होते हैं कुछ, उनके बड़े बड़े ज़्यादा बाल होते हैं जो क्या है काम करते हैं, बाल वगैरह के अंदर रखे ठंडी सी हवाओं से बचाने के लिए सहायता करते हैं। ठीक है, थर्टी एट का क्या है, सी है, थर्टी एट का सी। थर्टी नाइन, शुष्क एपिथेलियम मिलता है यानी ड्राई एपिथेलियम, ड्राई एपिथेलियम मिलता है बालों में, ड्राई एपिथेलियम मिलता है बालों में। आगे क्वेश्चन फोर्टी, मनुष्य की त्वचा सबसे मोटी होती है, तो फोर्टी का आंसर है बी, तलवे पर यानी सोल पर, पांव के नीचे वाला जो हिस्सा होता है उस पर तलवे पर यानी सोल पे। लाइसोसोम्स को आत्महत्या के थैले कहते हैं या सुसाइड बैग कहा जाता है। तो देखिए प्यारे बच्चों, जो लाइसोसोम्स होते हैं उन्हें सुसाइड बैग क्यों कहा जाता है, मैं थोड़ा सा फिर डिटेल में बताता हूँ, फिर इसका आंसर ढूंढेंगे। एक्चुअल में क्या होता है प्यारे बच्चों, इसके अंदर 24 टाइप्स के 24 प्रकार के अमीनो एसिड्स, चौबीस प्रकार के अमीनो एसिड्स या एंजाइम्स, उन्हें एंजाइम कहता है, और हिंदी में एंजाइम को क्या है, विकर कहा जाता है, विकर एंजाइम्स पाए जाते हैं। और वो एंजाइम्स क्या कहते हैं करते हैं, उनका कार्य ये है कि जो सेल के अंदर क्या है, कोई वेस्टेज मटेरियल है उसको क्या करना है, डिस्ट्रॉय करने का या डिकम्पोज करने का काम करना है। या इसके साथ साथ अगर हम ये चीज़ देखें कि कोई सेल के अंदर कोई पार्ट डेड हो जाता है तो उस पार्ट को क्या है, उस पार्ट को खत्म करने का कार्य करते हैं, उसे डिकम्पोज करने का कार्य करते हैं, या सेल के अंदर डाइजेशन का, पचाने का कार्य करते हैं। तो यहाँ ये कारण क्या है, उसके अंदर पाए जाने वाले एंजाइम्स की वजह से। परंतु कभी कभी सेल क्या करती है, जब ये एक थैले के अंदर होते हैं, जब ये थैले के अंदर होते हैं तो होता क्या है, जब ये थैला फट जाता है तो क्या होती है, पूरी पूरी सेल को ही क्या कर लेता है, डिस्ट्रॉय कर देता है या डिकम्पोज कर देता है। तो इसलिए इसे सुसाइड बैग कहा जाता है, suicide bag of the cell, यानी जो क्या है कोशिका की आत्महत्या की थैली क्या है, लाइसोसोम है। वैसे क्या काम है, पाचन वगैरह के काम और वेस्टेज मटेरियल को क्या डिकम्पोज करने का काम आता है। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा कि 41 का आंसर है बी फॉर बॉल। चलिए अपघटक विकरों के कारण, यानी इसके अंदर एक्वेस जो डिकम्पोजर एंजाइम्स पाए जाते हैं, जो इसके अंदर क्या है प्रोटीन्स पाए जाते हैं, अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं, उनके कारण है।
जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता, तो जंतु कोशिका में यहाँ पर सेलुलोज नहीं पाया जाता। सेलुलोज क्या है? सेलुलोज पाया जाता है प्लांट सेल के अंदर, इसमें पादप कोशिकाओं के अंदर, और वही किसे, उसकी बाह्य भित्ति बनाने के लिए, क्या कोशिका भित्ति बनाने के काम आता है सेलुलोज। 42 का आंसर है डी। 43 ऊतकों के अध्ययन को कहते हैं, ऊतकों के अध्ययन को कहते हैं औतिकी। ये भौतिकी नहीं औतिकी। एक पुराने क्वेश्चन में मैंने इस औतिकी को भौतिकी बोल दिया था ओवर कॉन्फिडेंस के अंदर, वो मेरी गलती थी। और एक मेरे प्यारे विद्यार्थी ने नीचे कमेंट करके बताया था कि सर ये औतिकी सही है, क्यों? क्योंकि औतिकी क्या टिश्यू की स्टडी को कहते हैं, तो उसी वजह से इस क्वेश्चन को मैं दोबारा लाया। धन्यवाद उस प्यारे विद्यार्थी का जिसने ये बात बताई है। तो 43 का क्या है, सी आंसर है प्यारे बच्चों, औतिकी के अध्ययन को, ऊतकों के अध्ययन को क्या कहते हैं, औतिकी। और वैसे हिस्टोलॉजी बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। हिस्टोलॉजी क्या है, टिश्यू की स्टडी कहते हैं, हिस्टोलॉजी कहते हैं, ठीक है। तो 44 प्रकाश संश्लेषण होता है, तो फोटोसिंथेसिस होता है, तो ये क्या होता है, हरित लवकों में, तो यानी 44 का आंसर क्या है, सी। 44 का आंसर क्या है, सी। क्लोरोफिल्स में क्या है, या क्लोरोप्लास्ट जो है, हरित लवक का मतलब है क्लोरोप्लास्ट, यानी क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है, तो ये क्या 44 का आंसर क्या है, सी है। और राइबोसोम्स का कार्य है, राइबोसोम, तो राइबोसोम का कार्य है प्रोटीन संश्लेषण। ये फोटोसिंथेसिस नहीं है, ये टाइपिंग में थोड़ी मिस्टेक हो गई है, ये क्या प्रोटीन सिंथेसिस है, ये क्या प्रोटीन सिंथेसिस है, प्रोटीन संश्लेषण में सहायक है राइबोसोम्स। तो 45 का क्या है आंसर, क्या है हम, हमारे पास बी फॉर बॉल है, ठीक है। 46 जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म होता है, तो प्रोटोप्लाज्म क्या है, साइटोप्लाज्म प्लस न्यूक्लियस जो होता है, इनको मिला, इनको मिला करके क्या बोला जाता है, प्रोटोप्लाज्म मिला बोला जाता है। आपके सामने यहाँ पे फोटो है, तो आप उसको देख लीजिए, ये क्या प्रोटोप्लाज्म की है, और ये एक्चुअली प्रोटोप्लाज्म है क्या, तो ये क्या है, एक कोलाइडल घोल होता है, ये क्या है, कोलाइडल जो सोल्यूशन या लिक्विड होता है। 46 का, 46 का आंसर है डी। 47 लाइसोसोम है, अब देखिए लाइसोसोम है, तो ये अब हम बात करके आ चुके हैं, लाइसोसोम क्या है, डाइजेशन के काम भी आते हैं, तो ये पाचन केंद्र है, तो सेल के अंदर क्या पाचन केंद्र का कार्य करते हैं। तो 47 का आंसर क्या है, ए है। 48 एटीपी का निर्माण होता है, एटीपी क्या है, ऊर्जा की यूनिट है, एटीपी क्या है, ऊर्जा की यूनिट है, इसका निर्माण होता है। हम कई बार बात कर चुके हैं, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर 36 एटीपी बनते हैं, 36 एटीपी बनते हैं, तो आंसर क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया। इसको देखिए, ये है माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर, डबल मेम्ब्रेन होती है, इसके अंदर एक इनर मेम्ब्रेन है और एक इसके अंदर क्या है, आउटर मेम्ब्रेन है, दो इसके अंदर क्या है, मेम्ब्रेन है, और इसके अंदर एक हम मैट्रिक्स भाग देखेंगे, क्रिस्टी देखेंगे। तो क्रिस्टी का कार्य क्या होता है, क्रिस्टी का कार्य होता है एटीपी को स्टोर करके रखना, एटीपी को स्टोर करके रख लेना। और मैट्रिक्स भाग जो यहाँ दिख रहा है आप लोगों को, इस मैट्रिक्स भाग के अंदर क्रेब्स क्रिया होती है, क्रेब्स साइकिल होता है, और उससे क्या एटीपी का निर्माण होता है। तो एटीपी का निर्माण किसमें होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। आगे भारी मशीनों में निम्न में से किसको स्नेहक के अपमैनी रूप में प्रयुक्त किया जाता है, तो ग्रेफाइट को, जो कार्बन का रूप है या एलोट्रॉप्स है, तो ग्रेफाइट को यूज किया जाता है। तो 49 का आंसर क्या है, ए है। ऑटोमोबाइल्स, ऑटोमोबाइल्स जो अपनी गाड़ियां वगैरह होती है, में जलीय ब्रेक किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं, यानी हाइड्रोलिक जो यहाँ पे हाइड्रोलिक लिफ्ट वाले जो काम है, तो हाइड्रोलिक ब्रेक जो है किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं, तो देखिए हाइड्रोलिक ब्रेक का इधर वाले साइड में आपके पास एक डायग्राम बना हुआ है। हाइड्रोलिक ब्रेक जो काम करते हैं वो करते हैं पास्कल के सिद्धांत पर, हाइड्रोलिक ब्रेक काम करते हैं पास्कल के सिद्धांत पर। तो 50 का आंसर क्या है, सी। तो आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या है, फ्लोटिंग के बारे में बताने के लिए। बर्नौली का सिद्धांत क्या है, तो ये क्या है, हेलीकॉप्टर वगैरह उड़ना, ठीक है, गरीब की छत उड़, तेज आंधी में गरीब की छत उड़ जाना, तो ये सारे क्या है, बर्नौली थ्योरम के आधार पर है। तो 50 का आंसर क्या है, सी है, पास्कल का सिद्धांत। 51 सूची को मिलाना है अब हमें यहाँ पर 51 को। अब देखिए यहाँ लिखा है मैनोमीटर। मैनोमीटर क्या है? गैस के दाब को, प्रेशर ऑफ गैस को मेजर करने का काम आता है। फैदोमीटर समुद्र की गहराई को। क्रायोमीटर, तो क्रायो नाम जहाँ होगा क्रायोजेनिक टेम्परेचर यानी निम्न ताप, यानी बहुत ही छोटा ताप, नेगेटिव में जो टेम्परेचर होता है उसको मापने के लिए। तो क्रायोमीटर क्या है? निम्न ताप को। और डेसीमीटर क्या है? गैस की डेंसिटी को। देखिए वाटर की डेंसिटी को किससे मापते हैं, गैस की डेंसिटी को। अब हमारे पास क्या गैस की डेंसिटी आ चुका है, और वाटर की डेंसिटी को किससे मापते हैं ये आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में। आज मेरा पहला क्वेश्चन यहाँ फिफ्टी से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। तो ये मैनोमीटर गैस के ताप को, ए का दो, बी का एक, सी का चार, डी का तीन। तो इसके आधार पर फिफ्टी का आंसर क्या होता है हमारे पास, ए ऑप्शन यहाँ पर मैच कर रहा है। जब कोई बाह्य बल ना लगा हो, यानी कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगी हो, तब जो क्या फ्लूइड जो द्रव की एक छोटी बूंद की आकृति निर्धारित होती है। तो देखिए इसका कारण होता है द्रव के पृष्ठ तनाव से, यानी सरफेस टेंशन ऑफ लिक्विड की वजह से। एक्चुअल में देखा जाए तो जो बूंद होती है, ड्रॉप जो क्या है, बारिश की बूंद वगैरह जो होती है, ये गोल किस वजह से होती है, तो वहाँ अगर हम ये चीज़ पढ़ते हैं तो वहाँ भी क्या पढ़ते हैं, पृष्ठ तनाव के कारण, सरफेस टेंशन के कारण होती है। तो फिफ्टी टू का आंसर क्या है यहाँ पर ए है। आगे बात करें 53 में, ये गैस के अणुओं की गतिज ऊर्जा किस ताप पर शून्य होती है। देखिए जिस मतलब कहने का मतलब है किस ताप पर शून्य होती है। अब जो गैस के अणु होते हैं ना, ये क्या मूवमेंट करते रहते हैं, टेम्परेचर बढ़ेगा और दूर दूर हो जाएगा, मूवमेंट बढ़ जाएगा। एक ऐसा टेम्परेचर आता है जिस टेम्परेचर पर क्या है, जो गैस गैसेज वगैरह जो होती हैं, इनके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका मूवमेंट जीरो हो जाता है, मूवमेंट रुक जाता है। उसे बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं परम ताप और इंग्लिश में बोलते हैं एब्सोल्यूट टेम्परेचर। तो वो कितना होता है, वो होता है minus two seventy three point one five degree Celsius. तो वो कितना होता है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर कितना होता है, minus two seventy three point one five degree Celsius. तो देखिए इसे और क्या लिखा जाता है, एब्सोल्यूट जीरो को जीरो केल्विन भी, यानी केल्विन के जीरो केल्विन पर। तो आंसर इसको रटिए मैं दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पांच डिग्री सेल्सियस। अगर ये जीरो केल्विन आ जाए तो भी देखो यहाँ पे मेजरमेंट में मीटर में देखो क्या है, ये देखो सेल्सियस वाले माइनस टू सेवेंटी थ्री लिख रखा है, तो इतने पे क्या जीरो केल्विन भी होता है। फ़ारेनहाइट कितना होता है, माइनस का फोर फिफ्टी नाइन डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, ठीक है। तो इनमें से कोई भी ऑप्शन आए तो हमें याद रखना है। इसे बोला जाता है अगर एब्सोल्यूट टेम्परेचर या परम ताप भी पूछ ले तो क्या है, क्या होगा आंसर, जीरो केल्विन। अगर केल्विन में नहीं दे रखा तो minus two seventy three point one five degree Celsius, अगर इसमें नहीं दे रखा तो minus four fifty nine degree Fahrenheit होता है। तो फिफ्टी थ्री का आंसर क्या है, बी आंसर है। यदि केस नली के व्यास को दुगना कर दिया जाए तो उसमें चढ़ने वाले जल की लंबाई क्या है। तो देखिए ये हमारे पास क्या कैपिलरी है, तो इसका डायमीटर जितना बड़ा होगा पानी का लेवल उतना ही नीचा रहता रहेगा, और जितना इसका डायमीटर या रेडियस इसका जितना कम होगा इस नली का, उतना ही पानी ऊपर चढ़ता जाएगा। पहले में देखो, पहले में नली थोड़ी मोटी है, डायमीटर मोटे में, तो उसका पानी का लेवल एक ही टब है, सेम ही टब में तीन अलग अलग त्रिज्या की या तीन अलग अलग डायमीटर की यहाँ पर क्या है कैपिलरी या नली लगाई गई है, ठीक है। तो पहले का बड़ा है तो अगर ये पहले जो है इसका डायमीटर ज्यादा है तो इसमें क्या है पानी लेवल नीचे रह रहा है। दूसरे में क्या है डायमीटर लेवल थोड़ा इससे कम कर दिया, थोड़ा और ऊपर चला गया। और सबसे लास्ट वाले में देखो तीसरे में जिसका व्यास सबसे कम कर दिया गया तो उसमें पानी का लेवल और भी ऊपर जा चुका है। तो कहने का मतलब जो पानी के लेवल का ऊपर उठना है वो डायमीटर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी डायमीटर कम तो पानी का लेवल ज्यादा और डायमीटर ज्यादा तो पानी का लेवल कम। तो ये क्या कह रहा है, अगर डायमीटर को ट्वाइस कर दिया जाए, अगर डायमीटर को बढ़ा दिया जाएगा तो पानी का लेवल क्या है घट जाएगा, तो इसका मतलब क्या है आधी रह जाएगी। तो 54 का क्या है बी है। 55 न्यूट्रॉन की खोज, 55 नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा है न्यूट्रॉन की खोज। तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की है ये, तो 55 का आंसर है सी। क्या है, एक ट्रिक पढ़ते आ रहे हैं, ईंट पर नाच, ईंट ट ईंट, ई मतलब इलेक्ट्रॉन, ट मतलब टी से मतलब थॉमस, ठीक है। और पर नाच तो प्रोटॉन का रदरफोर्ड, नाच ना का मतलब न्यूट्रॉन, च का मतलब चैडविक। तो क्या इसका आंसर क्या रहेगा, न्यूट्रॉन का आंसर क्या रहेगा, न्यूट्रॉन नहीं है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की, चैडविक ने की। 55 56 प्राचीन वस्तु की आयु ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त रेडियो एक्टिविटी वाला एलिमेंट है, तो कार्बन 14 है वो। आंसर क्या है? 56 का ए है। 57 परमाणु नाभिक में होते हैं। अब परमाणु एटॉमिक न्यूक्लियर जो है, एटॉमिक न्यूक्लियर में क्या है? अब हमने पीछे इतने सारे डायग्राम देखे थे, आइसोटॉप्स वाले देखो वहां पर, तो उसके आधार पर अगर हम देखते हैं, चलो इसमें एक डायग्राम और देख लेते हैं। तो परमाणु का नाभिक यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ सोडियम के बारे में लिखा हुआ है, तो वहां देखिए प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जा रहे हैं, वहां क्या प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जा रहे हैं। तो इसके आधार पर हमारे पास 57 का आंसर क्या होगा? 57 का आंसर रहेगा सी, कि एटॉमिक न्यूक्लियर जो होता है उसके अंदर क्या है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। तो 57 का आंसर क्या रहेगा? सी रहेगा। अब है 58, यदि वायुमंडल न होता तो दिन की अवधि, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। बहुत ही गजब क्वेश्चन है, थोड़ा सा समझ करके, सोच समझ करके सूरज को, चांद को, चंद्रमा, ये क्या पृथ्वी को, इन सबको मिला करके एक क्वेश्चन का जवाब देना थोड़ा सा, क्योंकि ज्योग्राफी आप लोगों ने पढ़ी होगी तो आपको इसका जवाब बहुत गजब तरीके से आ रहा होगा। आगे हम बात करें 59, प्राथमिक रंग है। देखिए हमारे पास प्राइमरी कलर्स कौन से हैं, वो है हमारे पास हरा, नीला और लाल, यानी हमारे पास कौन सा है, ग्रीन, ब्लू एंड रेड जो होते हैं, ये क्या प्राइमरी कलर होते हैं। और इन्हीं प्राइमरी कलर्स की हेल्प से हम सेकेंडरी कलर्स बनाते हैं, मैजेंटा वगैरह, ये कलर अलग, दूसरे कलर, येलो कलर, ये सब क्या है, इन्हीं प्राइमरी कलर्स की हेल्प से बनाते हैं। तो यानी जो सेकेंडरी कलर्स होते हैं, यानी जो द्वितीय कलर्स होते हैं या द्वितीय गौण गौण कलर्स होते हैं, वो बनाए जाते हैं प्राथमिक कलर की सहायता से, मिश्रण से, परंतु प्राथमिक कलर किसी की मिश्रण से सहायता से नहीं बनाए जाते। तो 59 का आंसर रहेगा बी, वे रंग जो अन्य रंगों के मिश्रण से उत्पन्न नहीं किए जा सकते। होलोग्राफी, तो होलोग्राफी क्या है, थ्री डी जो इमेज वगैरह लेने के लिए जो काम आता है या रिकॉर्ड करने का काम आता है, वो क्या है, होलोग्राफी है। तो 60 का आंसर क्या रहेगा, एक किसी वस्तु के त्रिविमीय यानी थ्री डी प्रतिबिंब, थ्री डी इमेज को उत्पन्न करने और रिकॉर्ड करने की तकनीक को क्या कहते हैं, होलोग्राफी कहते हैं। आशा करता हूँ आज जो डायग्राम वगैरह दिखाए हैं उससे आप लोगों को थोड़ा सा और अच्छा लगा होगा। आप अपना सुझाव जरूर दीजिए कि ये सही है या नहीं है, हम जो एफर्ट्स कर रहे हैं ये नए नए, तो ये आपके लिए फायदेमंद है या नहीं है, तो प्लीज़ कृपया करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं इस चीज़ को, ठीक है, ताकि हम आगे कंटिन्यू करें इस चीज़ को या नहीं करें, या पहले चल रहा था वैसा करें, उसके फिर उसी के एनालिसिस के आधार पर करेंगे। धन्यवाद, आपका दिन शुभ।